Hello friends, welcome back to our channel. मैं हूं रितिका, आपके साथ शेयर कर रही हूं एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी। फ्रेंड्स, ये है मावा गुजिया और इसे होली में ही नहीं, नागपंचमी के त्यौहार में भी बनाया जाता है। तो बहुत सारी जगह पे नागपंचमी के त्यौहार पर भी ये गुजिया बनाई जाती है। तो चलिए बनाते हैं इस यम्मी रेसिपी को। और फ्रेंड्स, एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करके जाना, शेयर कर देना और चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए बनाते हैं इस यम्मी रेसिपी को। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर एक किलो मावा की गुजिया बनाई है और उसका रेशियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं ड्राई फ्रूट्स। आधा किलो मैंने लिया है नारियल, 200 ग्राम काजू, 200 ग्राम बादाम और 200 ग्राम मैंने लिया है किशमिश। इसी के साथ मैंने लिया है 25 ग्राम छोटी इलायची और 25 ग्राम मैंने लिया है खरबूजे का बीज। फ्रेंड्स, मैंने इसके साथ लिया है एक किलो मावा। तो ये मैंने घर पर ही तैयार किया है और जब भी मैं गुजिया बनाती हूँ तो मावा घर पर ही तैयार करती हूँ, क्योंकि बहुत अच्छा टेस्ट आता है जब आप मावा घर पर बनाते हैं तो। तो जब भी गुजिया बनाएं तो अगर पॉसिबल हो सके तो घर पर ही मावा तैयार करें आप, और आपकी गुजिया बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो फ्रेंड्स, नारियल को मैंने इस तरह से टुकड़ों में काट कर ग्राइंडिंग जार में डाल लिया है और इसका हम पाउडर बनाएंगे। एक नारियल को मैंने निकाल कर ग्रेट कर लिया है और जो नारियल सारे बचे हुए हैं उनको हम इस तरह से ग्राइंड करेंगे। चलिए इसे हम साइड में रख देते हैं और अपने काजू और बादाम को कूट लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने काजू और बादाम को कूटने में थोड़ी सी ट्रिक लगाई है और बहुत ही अमेजिंग ट्रिक है ये। मैंने इसे पैकेट में डाला है, कोई भी पॉलीथीन ले लें आप और इस तरह से इसे डाल लें, उसके बाद इसे कूटें। तो इस तरह से करने में काजू और बादाम आपके बिखरेंगे नहीं और बहुत अच्छे से ये कूट जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, काजू और बादाम को मैंने कूट लिया है और एक भी काजू बादाम हमारे इधर उधर बिखरे नहीं हैं। यहाँ पर मैंने ली है चीनी, ये आधा किलो चीनी है। आप चाहें तो अगर मीठा थोड़ा ज़्यादा करना चाहते हैं तो एक पाव चीनी आप और ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ मैं यहाँ पर इलायची डाल रही हूँ और चीनी के साथ मैं इसे पीस लूँगी। तो इलायची को अलग से कूटने की कोई ज़रूरत नहीं है, चीनी के साथ आप इसे पीसें, बहुत अच्छे से ये ग्राइंड हो जाते हैं और चीनी हमारी बहुत अच्छे से पिस चुकी है, आप देख सकते हो। तो इसे हम साइड में रखते हैं और अपने ड्राई फ्रूट्स को हम चलिए हल्का सा रोस्ट करते हैं। गैस ऑन कर दिए मैंने, कढ़ाई चढ़ा दी है। यहाँ पर मैंने डाला है एक चम्मच देसी घी। तो सबसे पहले ग्रेट किए हुए नारियल डालेंगे।
और फ्लेम को हमें मीडियम रखना है, हाई बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ना तो एकदम से लो रखना है। मीडियम फ्लेम पर ड्राई फ्रूट्स को हमें भूनना है। तो नारियल हमारे हल्के से भून चुके हैं और इसमें डालेंगे हम अपने कुटे हुए काजू और बादाम। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ग्राइंड किए हुए नारियल को। तो फ्रेंड्स, मीडियम फ्लेम पर भूनते हुए मुझे चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। तो गैस ऑफ़ कर देंगे और इन्हें एक बर्तन में निकाल कर हम ठंडा होने देंगे। तो जब तक हमें भूनना है तब तक की अच्छी सी खुशबू ना आ जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, कलर थोड़ा सा इसका चेंज हो चुका है और बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो गैस को ऑफ़ कर देंगे और सारे अपने मिक्सचर को हम डाल देंगे एक थाली में, जिससे कि ये हल्के से ठंडे हो जाएं। उसके बाद हम इसमें सारी चीज़ें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने बची हुई किशमिश डाल दी थी, क्योंकि किशमिश को हमने ना तो काटा था ना तो कूटा था। और इसके साथ मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर खोया यानी कि मावा। और अगर आप मावा ले बाहर से लेके आते हैं फ्रेंड्स तो उसको आपको भूनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पिसी हुई चीनी। और सारी चीज़ों को अच्छे से हाथों से मिक्स कर लें। हाथों से मिक्स करने से सारी चीज़ें आपस में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाती हैं। और यहाँ पर मैंने डाला है इसमें रोस्ट किया हुआ खरबूजे का बीज। खरबूजे के बीज को फ्रेंड्स मैंने अलग से रोस्ट किया था और इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं और स्टफिंग हमारी हो गई है रेडी। इसको हम साइड रखते हैं और चलिए आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है तीन पाव मैदा और थोड़ा सा बीच में हम जगह बनाएंगे। इसमें मैंने डाला है एक कटोरी रिफाइंड ऑयल। हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हाथों से मैंने इस तरह से मिक्स कर दिया है और हथेली से हम इसे अच्छे से मैश करेंगे। इस तरह से रगड़ रगड़ कर हमें मैश करना है ताकि अच्छा सा मोन हो जाए और जो हमारे गुजिया बने वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने। तो इस तरह से हमें करना है। ये प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस है, इसे आप करना ना भूलें। और थोड़ा सा दो चार मिनट इसको ज़रूर दें अच्छे से मिक्स करने के लिए। तो ये देखिए इस तरह से मुट्ठी बनने लगी है और अच्छा मोन हो चुका है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका एक डो रेडी करेंगे। तो फ्रेंड्स पानी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा हमें डालना है। थोड़ा थोड़ा डालकर इस तरह से हम गूंदते रहेंगे। एक साथ पानी बिल्कुल भी ना ऐड करें।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, डो हमारा रेडी हो चुका है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है ये और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है। तो मीडियम वाला हमें रखना है। तो बस डो को मैंने इकट्ठा कर लिया है। अभी मैंने बहुत ज़्यादा इसे गूंदा नहीं है, इसे ज़्यादा चिकना नहीं किया है। बस 10 से 15 मिनट के लिए इसको हम रख देते हैं सेट होने के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा आटा सेट हो चुका है। इसको मैंने थोड़ा सा चिकना कर लिया है हाथों से। और चलिए इसकी हम लोइयाँ काटते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से इसे रोल कर लिया है और छोटी छोटी इसकी हम लोइयाँ निकालेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने लोइयाँ काट ली हैं और बहुत छोटी छोटी करनी है। ये देखिए, और इसके मैंने इस तरह से पेड़े तैयार कर लिए हैं। उसके बाद मैं इसकी रोटियाँ बेलूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये रोटी मैंने तैयार कर ली है बेल के और बहुत ज़्यादा पतली मैंने इसे बेली है। तो चलिए गुजिए का सांचा ले लेते हैं और इस रोटी को उस पर रखते हैं। तो सांचे को पहले हम डस्ट करेंगे मैदे से। और ये देखिए इस तरह से मैंने कर लिया है और अपनी रोटी को इस पर रखते हुए एक साइड से हम अपनी स्टफिंग रखेंगे, जो हमने फिलिंग तैयार की है ना, वो रखेंगे। यहाँ पर मैंने एक चम्मच भर के स्टफिंग रखी है और इस तरह से दबाते हुए हम आगे वाले पार्ट को निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स ये देखिए गुजिया हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो एक एक करके हम सारी गुजिया को पहले बना लेंगे, उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने गुजिया बना ली है, उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने चढ़ा दी है कढ़ाई कढ़ाई में चढ़ाया मैंने रिफाइंड ऑयल और ये बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें डाल देंगे अपनी गुजिया को। तो ये देखिए फ्रेंड्स, गुजिया हमारी फूलने लगी है और एक साइड से जब ये क्रिस्पी हो जाएँगे तभी हमें इसे पलटना है। तो बहुत ही सावधानी से हमें इसे पलटना है, नहीं तो गुजिया हमारी फूट जाएँगी। बहुत ही आराम से अच्छे से इसे पलटना है। तो ये देखिए मैंने इसे पलट लिया है और दोनों तरफ़ से अच्छे से ये क्रिस्पी हो चुके हैं। बहुत ही क्रंची गुजिया बनकर रेडी हुई है। फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। पहले फ्लेम को हम हाई रखेंगे गुजिया डालते समय, उसके बाद हमें इसे मीडियम कर देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, क्रंची गुजिया बनकर रेडी हो चुकी हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है।
तो इस तरह से आप इस गुजिया को बनाएँ और इन्जॉय करें। और आप इसकी फीलिंग देख सकते हैं कितनी अच्छी फीलिंग इसकी हुई है। और ये गुजिया बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी हुई है। आपको कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताना। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। फ्रेंड्स, चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना बेल आइकन के साथ, ताकि जब भी अपलोड करूँ तो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.